ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की लेटेस्ट जानकारी के लिए Car Mere Yaar सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को पुश करें ताकि वीडियो जैसी ही अपलोड हो आपके पास पहुँच सके।
हेलो दोस्तों, Car Mere Yaar के आज के एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक अब तो ले लो कार। अब तो ले लो कार में कई सारे एस्पेक्ट हैं, जैसे कि लॉकडाउन के कारण काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना हर एक को करना पड़ा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो कि हमें पहली बार देखने को मिली। पहले तो B S four B S six के झंझट में पहले कारें नहीं बिकी, उसके बाद थोड़ी सी रिसेशन के कारण भी ऐसी दिक्कतें आई। फिर अब ये जो कोविड नाइन्टीन का जो मेन मुद्दा चला, उसके कारण और थोड़ी सी मुसीबत का सामना हमें करना पड़ा। तो इसमें कई सारे आस्पेक्ट्स में लेके चलूँगा कि अब तो ले लो कार तो सब बोल रहे हैं, क्या वो कारों के ऊपर हमें जो डर है वो ठीक है, या जो कौन-कौन से कारों के ऊपर या कोई भी किसी भी चीज़ के ऊपर हमें जो लेने के लिए जो डर बैठे हुए क्या वो जायज़ हैं, या मेरा मानना क्या है। मैंने दोस्तों कई सारी चीज़ें ऑब्ज़र्व की हैं। पाँच छः दिन मैं जब से अनलॉक वन शुरू हुआ था उसके दौर से ही मैं देख रहा हूँ, तो वो ऑब्ज़र्व किया जो मैंने, उसके लिए मैंने एक दस टॉपिक बनाए हैं और जो आपको सावधानी बरतनी चाहिए या OFFERS का इस्तेमाल करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो सब के ऊपर मैं एक वीडियो बनाना चाहता था, वो आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। अगर पसंद आएगा तो एक लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, नहीं भी पसंद आए तो डिसलाइक भी कर दीजिए, कोई ऐसी दिक्कत नहीं। बट एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि जो कोई आस्पेक्ट मेरी तरफ से, ये अभी मेरी परसेप्शन है, मेरे विचार हैं ये, अगर आपको कुछ इसमें गलत लगे या कुछ सही लगे या कुछ और जोड़ना चाहते हैं, कुछ भी है, तो कमेंट्स के अंदर ज़रूर मेरे से बात कर लीजिए आप। या इसके अलावा जो मैं बताऊंगा उससे कुछ गाइडेंस और चाहिए आपको तो उसके लिए भी आप बिल्कुल फ्री हो, आप बात अपनी रख सकते हो। हेल्दी डिस्कशन करेंगे ताकि दूसरों का भी फ़ायदा हो। मैं दस टॉपिक शुरू करता हूँ जिसमें हमें पता लगे क्या क्या इम्पैक्ट हैं, क्या इम्पैक्ट उसके बाद पड़ेंगे, और अब तो ले लो कार का इम्पैक्ट का जो ये शगुफा है वो कितना सही है कितना गलत है, क्या हमें फ़ायदा उठाना चाहिए, क्या ये गलत है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली बात दोस्तों, वैसे ही पहले इम्पैक्ट की बात करते हैं। पहली बात है दोस्तों, बजट लोगों का कम है, लोन बजट है लोगों का। उसका कारण क्या है कि सबसे पहली बात कि पहले ही मार्च अप्रैल के अंदर भी, मार्च अप्रैल भी छोड़िए, जनवरी फरवरी के अंदर भी काम का बहुत बुरा हाल था, बहुत परेशानियां थी, टारगेट्स पूरे नहीं हो रहे थे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ के, जो जहां पे पिछले साल के दौरान और अब के बीच में कम से कम नहीं तो बीस से तीस प्रतिशत की सेल का फ़र्क था। B S four B S six के झंझट में फ़ायदे उठाने के बावजूद भी, OFFERS देने के बावजूद भी, तो ये थोड़ा सा फ़र्क था, तो इस करके गाड़ियाँ कम बिकी। उसके बाद अगर हम कहें कि उसके बाद लग गया लॉकडाउन। लॉकडाउन के बाद मेरा, जैसे मैं अपना एग्जांपल लेके चलता हूँ, मैं ऑब्जर्व की मैंने जो चीज़, मेरा अगर बजट है दस से पंद्रह लाख की कार लेने का, तो दस से पंद्रह लाख की कार के बजट से मैं शिफ्ट हो गया हूँ आठ से दस लाख की कार के ऊपर। आठ से दस लाख वाले पर्सन शुरू शिफ्ट हो गए छः से आठ में। छः से आठ वाले छोटी कार यानी कि एंट्री लेवल सेडान, छोटी सेडान या एंट्री लेवल हैचबैक, इनके ऊपर हो गए शिफ्ट। और जिन्होंने उससे भी वही बजट रखा हुआ था वो शिफ्ट हो गए सेकंड हैंड कार के ऊपर।
तो कारण क्या है इसका? कारण सबसे बड़ा यही है कि एक तो डर है अंदर, और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि जो उस टाइम पे बजट था, उस टाइम पे काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हुई कि लॉकडाउन के करके ना काम चले और घर पे बैठना पड़ गया, उल्टा खर्चा तो सबको पता ही जैसा सबका हुआ। तो इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ा। ये चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है हमारे बजट के लिए। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी यही इम्पैक्ट पड़ रहा है, लोग समझते हैं इस चीज़ को। आगे जाके हम उस अगले टॉपिक्स के अंदर बात करेंगे कि क्या क्या इम्पैक्ट पड़े इन चीज़ों के और क्या चीज़ें उपाय सुझाए जा रहे हैं इसके लिए। तो अगला टॉपिक उठाता हूँ दोस्तों मैं कि अब जो 10 से 15 के बजट से नीचे आ गया, फिर उससे नीचे, फिर उससे नीचे चलते चलते जो हो रहा है, तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री इस चीज़ को समझती हैं। तो तीसरा टॉपिक मैंने ये रखा है कि इसमें लॉट्स ऑफ OFFERS रखे गए हैं, बहुत सारे OFFERS रखे गए हैं। कहीं पे तो अगर कहें कि ई एम आई छोड़ने के OFFERS, लोन की, वो अगले अगले टॉपिक्स में बात करेंगे। लेकिन OFFERS के अंदर क्या है कि काफ़ी सारी छूट दे दी गई है। बी एस सिक्स की जो नई नई गाड़ियाँ आई हैं उनके अंदर भी काफ़ी सारी छूट दे दी गई हैं। उसके लिए मैंने अलग से पिछला वीडियो उसी के ऊपर बनाया था कि कितनी, कौन सी गाड़ी पे कितना छूट है। वैसे जून के अंदर से छूट होती नहीं है, लेकिन अब आई है। वो क्यों है? वो लॉकडाउन की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो बाद में जो बुरा असर पड़ा, स्टॉक इतना पड़ा है, उसको निकालना है, तो इसलिए OFFERS भी दिए जा रहे हैं। चौथी बात दोस्तों अगर मैं कहूँ तो ईएमआई जो है वो भी कम कर दी गई है। कहीं ना कहीं नए नए तरीके सुझाए जा रहे हैं। जैसे रेनॉल्ट की तरफ से पेश किया गया था एक तरीका कि अगर आपके पास अभी डाउन पेमेंट देने के लिए पैसे हैं, लेकिन आप असमंजस में हैं कि आगे जाके आप किस्त भर पाओगे या ईएमआई दे पाओगे या नहीं, तो तीन महीने तक आपको नो ईएमआई ऑप्शन दी जा रही है। तीन महीने तक आपने कोई भी ईएमआई दे, नहीं देनी। वो आपके ट्राइबर, क्विड और डस्टर के ऊपर भी इन्होंने ये चीज़ दी है। तो ऐसा तरीका भी सुझाया जा रहा है। अगला पांचवा इम्पैक्ट ये मैं दिखाना चाहता था कि मैं दे ये चीज़ें देख रहा हूँ कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर कारों को बेचने का तरीका वो तो बदला ही बदला है। दूसरी बात, इन्होंने जॉइंट वेंचर किया है बैंक्स के साथ, और बैंक्स भी इसी को समझते हैं कि कारें बिकेंगी तो इंटरेस्ट आएगा, कारें बिकेंगी तो लोन लेंगे लोग तो इंटरेस्ट आएगा। तो ये चीज़ सारी ख़त्म हो चुकी है। अब अपनी जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो भी कम कर दिए गए। कहीं कहीं तो साढ़े नौ परसेंट थे, नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत, वो सात पॉइंट पाँच पे भी आ गए हैं। तो वो आप चेक कर लीजिएगा कहाँ पे, क्योंकि मैं फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, जस्ट मैं आपको बता सकता हूँ कि जो मैंने देखा। तो ये चीज़ें भी बहुत सारी एक पंप देने की कोशिश की जा रही है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को। तो अगली दोस्तों मैं छठी बात करूँ तो ये है सैनिटाइजेशन की। डर ख़त्म किया जा रहा है लोगों के अंदर से। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी जो मन के अंदर ऐसी थी कि कि अभी हम रोक देते हैं इन चीज़ों को, अभी नहीं लेते गाड़ी को, लेकिन कंपनी की तरफ से कैंपेनिंग चलाई जा रही है, वीडियोस शेयर किए जा रहे हैं कि जिसके अंदर आपको किसी भी तरीके की कोई भी ऐसी परेशानी नहीं होगी। कम से कम ह्यूमन टच के साथ आप शोरूम के अंदर जाके गाड़ी चेक कर सकते हो। तो ये ऐसी सारी सारी मुहिम चलाई जा रही हैं। तो अगर इन चीज़ों को भी कोशिश की जा रही है किसी भी तरीके से ग्राहक को शोरूम तक लाया जाए, तो इम्पैक्ट ज़रूरी भी है और होना भी चाहिए, क्योंकि ये सोशल डिस्टेंसिंग है और साथ में सैनिटाइजेशन, साफ़ सफाई बहुत ज़रूरी है। तो इन चीज़ों को भी अपनाया जा रहा है। सातवीं चीज़ है दोस्तों जो लोग गाड़ी लेना चाहते हैं, उनके पास पैसे भी हैं, लेकिन वो वो लोग भी अब अवॉइड कर रहे हैं। उसका कारण क्या है? एक तो जो काफ़ी सारी जो लॉन्चेस थी वो लटक गई, रुक गई, तो लोग यही सोच रहे हैं कि चलो अब जल्दी जल्दी फरवरी के एंड में या मार्च के एंड में या अप्रैल के एंड में जो गाड़ी आनी थी वो काफ़ी सारा गैप पड़ गया और जो जून में आनी थी वो भी साथ में लाइन अप हो गई हैं। तो काफ़ी सारी गाड़ियाँ आएंगी जून या जुलाई या अगस्त के अंदर, तो हम वहाँ पे गाड़ी को ले लेंगे। दूसरी बात, जो कोविड नाइन्टीन का जो कहर है या डर है वो ख़त्म हो जाए, उसके बाद हम गाड़ी लेंगे। अभी हमारा काम चल रहा है तो क्या इतराज़ है हमें गाड़ी लेने, गाड़ी ड्रॉप कर दें, अब गाड़ी ना लेने वाला जो तरीका, जो सोच है अपनी वो बदल दें, तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो डेढ़ दो महीना हम रुक सकते हैं। ऐसी लोगों को कईयों की परसेप्शन बन चुकी है। तीसरी बात दोस्तों ये है कि जिस जिस पर्सन ने ईएमआई पे भी गाड़ी लेनी थी उनको ऑफ़र भी मिल रहे हैं, वो तब भी लटकाने को घूम रहे हैं चीज़ों को, ताकि ये ईएमआई वाले झंझट में क्या पता बाद में क्या दिक्कत आए। जैसे कि अभी पिछले जो ई को काटने वाला था ऑप्शन जो था कि आप सिर्फ अपना इंटरेस्ट पे कीजिए और ईएमआई आप बाद में पे कीजिए, बैंकों की जो भी आपकी ईएमआई चल रही थी, तो उसके बाद ये इम्पैक्ट अभी अखबारों में भी ये चीज़ों की चर्चा चल रही है कि इसका इम्पैक्ट आगे जाके आपकी हर चीज़ पे पड़ेगा। तो सब डरे हुए हैं कि क्या पता बाद में क्या चीज़ें निकल आएँ, तो इसलिए भी दूरी बनाना लोगों का एक जायज़ सी बात लग रही है लोगों को। तो दोस्तों आठवीं बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब हम गाड़ी परचेज़ करें, अब मैंने काफ़ी सारे ऑफ़र भी बता दिया आपको, ई एम आईज़ के लिए भी बता दिया, इंटरेस्ट रेट भी कम कर दिए, OFFERS भी दे दिए, बट बजट चलो नीचे हमारा था, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिनके पास बजट था और अब ये देख रहे हैं कि हाँ यार फ़ायदा तो हो रहा है, अब अब एक काम करते हैं, आठ या दस लाख रुपए वाली गाड़ी नहीं लेते, अब दस या बारह लाख वाली लेते हैं, क्योंकि इंटरेस्ट हमें कम पड़ रहा है, तो हमारी ई एम आई भी तकरीबन थोड़े से पैसे और डाल के उतनी ही पड़ेगी, गाड़ी अच्छी आ जाएगी। मैं दोस्तों इसमें तीन आस्पेक्ट को लेके साथ में और चलूँगा। सबसे पहली बात की आप देखिए कि आपका ज़रूरत क्या है, ये ना हो कि आपकी ज़रूरत सेडान से पूरी होती हो और ऐसे भी ले लें और बाद में पछताएं। दूसरी बात दोस्तों, उस गाड़ी के रख रखाव का, मेंटेनेंस का खर्चा भी बाद में देख के चलिए। गाड़ी तो हमने एक बार लेनी है, लेकिन बाद में मेंटेनेंस का खर्चा बहुत पड़ेगा, वो आप उस लेवल तक देखिए, आपको वो आठ से दस लाख वाली गाड़ी का खर्चा नहीं पड़ेगा, वो दस से पंद्रह लाख वाली गाड़ी का खर्चा पड़ेगा। वो बात अलग है कि आपको सस्ती गाड़ी मिल रही है वो, लेकिन बाद में जो एक्सीडेंटल पार्ट्स हैं, स्पेयर पार्ट्स हैं, मेंटेनेंस चार्जेस हैं, वो आपको उतने ही पड़ेंगे जो दस पंद्रह लाख की गाड़ी के पड़ते हैं। इसी को अवॉइड कीजिए। तीसरा दोस्तों एस्पेक्ट इसमें ये लेके चल रहा हूँ मैं कि आप ये देखिए कि कोई ऐसा ब्रांड गलती से मत चूज़ कर लीजिए अच्छे ऑफ़र के चक्कर में कि जिसकी आपको गांव देहात में रहते हैं या कहीं मेट्रो सिटी में भी रहते हैं तो आपको सर्विस स्टेशन बहुत दूर पड़ता है, तो वो चीज़ का बहुत ध्यान रखिएगा कि हम आवेश में आके ऐसी चीज़ें कर लें, जोश में आके ऐसी चीज़ें करें और बाद में पछताएँ।
मैं ये पहले वाले पहलू से जुड़ा हुआ पहलू है, लेकिन इसके अंदर अलग क्या है? अलग ये है कि कई लोग देखा देखी कार खरीद लेते हैं। जैसे मेरे पास कोई कार है, दूसरा पर्सन जो है वो भी वही कार खरीदने को घूमता है कि उसका बजट मेरे से कम है या ज़्यादा है। अगर कम है बजट और ज़्यादा महंगी कार खरीद रहा है तो बाद में उसको बहुत दिक्कत आने वाली है, क्योंकि अभी इतनी जल्दी इसके इम्पैक्ट तो ख़त्म नहीं होने वाला। और दूसरी बात, अगर उसका बजट ज़्यादा है और वो छोटी कार खरीद रहा है तो उसकी वो पर्पज़ सॉल्व नहीं करेगी। तो इन चीज़ों को बड़े ध्यान से देख के करें। चल यार मेरा काम चल रहा है तो अभी ले लेते हैं गाड़ी, फिर लेकिन वो गाड़ी बाद में, अभी आप आठ लाख रुपए की गाड़ी ले रहे हो और, और दस लाख वाली गाड़ी आपने लेनी थी, आठ लाख वाली आपने गाड़ी चूज़ कर ली तो वो आप दो लाख और जा जोड़ के आप दस लाख वाली गाड़ी नहीं खरीद सकोगे, फिर फिर आपको शुरू से दस लाख और लगाने पड़ेंगे। इन चीज़ों को देख के बड़े ध्यान से चीज़ों को देख के फिर हम गाड़ी को डिसाइड करें। और दसवीं बात भी इसी के साथ जुड़ी हुई है, अपनी गाड़ी अच्छे तरीके से ध्यान से गाड़ी को चूज़ करें और उसके बाद वो गाड़ी को जो जहाँ से ख़रीदना है वो वाला डीलर भी बड़े ध्यान से कर देखें। मेरे कहने का मतलब ये है कि बड़े ध्यान से बड़े तरीके से वो डीलर को चूज़ करें जिससे जहाँ से आपने गाड़ी ख़रीदनी है। शहरों के अंदर, मेट्रो सिटीज़ के अंदर एक एक कंपनी के आठ, चार चार, पाँच पाँच डीलर होते हैं या दो तीन डीलर छोटी कंपनी के होते हैं। तो कई ऐसे डीलर भी होते हैं जिनकी कि पहले तो गाड़ी बड़े अच्छे तरीके से आपको और थोड़ी सी कीमत कम दे के भी गाड़ी खरीदी जा सकती है, वहाँ से अच्छे ऑफ़र दे देंगे आपको, लेकिन बाद में उनके सर्विस की प्रॉब्लम आती है। कंपनी चाहे जितनी मर्जी बढ़िया सर्विस का दावा करती हो, लेकिन उस डीलर की सर्विस, उस डीलर का बिहेवियर, उस डीलर का आपसे इंटरेक्शन वो ख़राब है तो वो बहुत परेशानी वाली बात हो जाती है। तो ये चीज़ें सारी सर्च कीजिए। आइदर कोई भी ऐसी परेशानी है, किसी भी चीज़ को आपने चूज़ करना है, कोई गाड़ी आपके लिए अपने लिए चाहिए, आपका बजट डिसाइड नहीं हो रहा या आपका ये डिसाइड नहीं हो रहा कि कौन सी गाड़ी मैं अपने लिए चूज़ करूँ, तो उसके लिए हम बैठे हैं। बताइएगा दोस्तों ये वीडियो, ये सोच या ये परसेप्शन मेरी कैसी लगी आपको, या अब तो ले लो कार, क्या आप समझते हैं कि अब ये ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई इसके बाद ये इम्पैक्ट पड़ेगा इस महीने की गाड़ियों की सेल के ऊपर? पड़ेगा तो ज़रूर बताइएगा, नहीं पड़ेगा तब भी बताइएगा। सीट बेल्ट लगाकर आराम से ध्यान से गाड़ी चलाएं, सेफ रहें और तंदुरुस्त रहें। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद दोस्तों।